मैं जब तक शुरू करता हूँ, पहले ही बता रहा हूँ, ये आज हम लाइव सेशन हल्का सा अर्ली कर रहे हैं, सात बजे का लाइव सेशन है, आज हम अर्ली कर रहे हैं। इंशाल्लाह रेगुलर टाइमिंग पे हम चल पहुँचेंगे। तो बात आती है कि जब तक आप लोग सवाल जमा करें इंशाल्लाह, तो मैं अपने लेक्चर को शुरू करता हूँ ताकि कोई भी डिले डिले फैक्टर ना आ जाए। जी, बात आती है कि एन जब हम ख़रीद रहे होते हैं, देखें Metaverse, मैं बार बार इसको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो हमारे अभी ज्वाइन किया है, जो न्यू मेंबर्स हैं अभी, ताकि उनमें कोई डिफ़िकल्टी ना आए समझने के लिहाज से, तभी मैं बार बार ये इस चीज़ को रिपीट इसलिए करता हूँ ताकि फ़्लो में चलें, अगर नया भी कोई ज्वाइन किया है तो कोई मसला ना हो। तो बात आती है कि देखें एन जो हैं, एन हम ख़रीदते हैं, बेचते हैं, Metaverse की एक निच है। इससे हम बेसिकली एक स्टॉक ऑप्शंस कर लें, ट्रेडिंग कर लें, कॉइन्स की ट्रेडिंग कर लें, इसी तौर पे हम एन को buy, sell, trade, exchange whatever हम करते हैं for for a short term profit, या फॉर अगर आप आ, इसको होल्ड करना चाहते हैं तो ये automatically for a long term profit पे ट्रांसलेट हो जाता है। तो बात आती है, देखें एन देखें एवरी इन्वेस्टमेंट के साथ एक रिस्क मौजूद होता है। रिस्क मौजूद होने से आपको भी केयरफुल रहना होता है और सामने वाला जो बता रहा होता है उसको भी बताने के लिहाज से केयरफुल रहना होता है कि ताकि कोई भी हम नुकसान से परहेज़ कर सकें। तो मैं इस आपको ये चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ कि रिसेंटली मैंने बात की थी ओपन सी के एक फॉर्मर एम्प्लॉय के। देखें, जब एम्प्लॉय किसी कंपनी से निकलता है तो उससे आप सारे नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट, सारी चीज़ें साइन करवा लेते हैं, एनडीए वगैरह सब कुछ साइन करवा लेते हैं। हाल तो बताऊँ कि क्या होता है, कुछ कुछ ऐसे होते हैं कि वो चुपचाप से कुछ करना चाहते हैं कि लोगों दूसरों लोगों को पता ना चले, लेकिन वो पकड़े जाते हैं। और हालांकि एनडीए उन्होंने साइन किया हुआ होता है, नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट के, जब वो कंपनी से निकलते हैं तो वो कोई भी कंपनी के क्रेडेंशियल्स, कोई भी कंपनी की चीज़ें वो नहीं इस्तेमाल कर सकते। लेकिन उसके बावजूद जो इस्तेमाल करते हैं अपने शॉर्ट टर्म प्रॉफिट के लिए, तो उनको नुकसान पाया जाता है। जैसे मैंने पिछले वीक में बात की थी, उस ओपन सी के एम्प्लॉई को इस वक्त जेल टाइम गुजारना पड़ रहा है। लेकिन सिर्फ वो एम्प्लॉय का मसला नहीं है। देखें, आप कोई भी एनएफटी की प्रोफाइल पे किसी तौर पे भी आप कर रहे हैं, एक चीज़ आती है प्रोटेक्शन, आप किस तौर पे अपने एनएफटीज़ को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। देखें, ओपन सी एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है बाय एंड सेल के लिए। अगर आप एनएफटी गेम में स्ट्रांग होना चाहते हैं तो आप हर चीज़ को मद्देनज़र रख के करते हैं कि यार मैंने अगर कोई अपना वैल्यूबल एनएफटी लगाया है तो वो किसी सिस्टम की ग्लिच की वजह से सस्ते में ना बिक जाए या कोई और ना ले ले, कोई कोई फ्रॉड ना करके मुझसे चला जाए, कोई मुझसे गलत बयानी ना कर दे कि मेरा ये एनएफटी निकल जाए और जिसके लिए मैंने अच्छे खासे पैसे दिए। तो ये आपको ये चीज़ बहुत मैटर करती है। वर्ल्ड नोन प्लेटफॉर्म्स पे भी ये मसले चल रहे हैं आजकल। तो आहिस्ता आहिस्ता मैं अभी रेकमेंड करूँगा अपने अपने नॉलेज को बढ़ाएँ, अपनी चीज़ों को बढ़ाएँ, राइट टाइम का इंतज़ार करें, क्योंकि देखें ओपन सी का यही मसला आया है कि किसी एक स्पेसिफिक एनएफटी का क्या मसला हुआ। मसला ये आया कि बंदे ने वो एनएफटी लिस्ट किया, एन एफ ओपन सी की ग्लिच की वजह से वो एनएफटी सस्ते में बिक गया, जो कि उसकी प्राइस वो नहीं थी जो उसने लगाई थी। तो ये मसले आ जाते हैं। तो अपनी अपने अपने इन्वेस्टमेंट साइड को भी देख के आप किस तौर पे पैसे कमाना चाह रहे हैं, कितने केयरफुली होके पैसे कमाना चाह रहे हैं, ये चीज़ बहुत मैटर करती है ख़ासतौर से इस फील्ड में जो कि नई है और फ्रॉड ऑन द राइज है यहाँ। देखें बहुत ज़बरदस्त सवाल किया है। अब देखें बात आती है एन एफ टीज़, अगर आप एन एफ टी को ले रहे हैं, इथीरियम क्यों इस्तेमाल हो रही है ज़्यादा से ज़्यादा, इथीरियम ब्लॉकचेन। देखें इथीरियम ब्लॉकचेन दुनिया की सबसे पहली ब्लॉकचेन थी जिसने अलाउ किया था यूज़र्स को थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस कंस्ट्रक्ट करने की अपनी ब्लॉकचेन के ऊपर। उससे पहले कोई भी ब्लॉक बिटकॉइन की ब्लॉकचेन ये चीज़ नहीं प्रोवाइड कर सकती थी। बिटकॉइन की ब्लॉकचेन एक अलग ब्लॉकचेन थी, वो सिर्फ एक स्पेसिफिक कॉइन को केटर कर रही थी जो कि अभी भी करती है वो बिटकॉइन। वो कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस अलाउ नहीं करती थी यूज़र को बनाने पे अपनी ब्लॉकचेन पे। इथीरियम ने क्या किया, इथीरियम ने सब कुछ चेंज कर दिया। इथीरियम ने अपना कॉइन तो लॉन्च किया ही किया अपने ब्लॉकचेन पे, लेकिन लोगों को उन्होंने इजाज़त दे दी कि एज ए रेंट अपनी ब्लॉकचेन दे दी, एज ए रेंट ब्लॉकचेन कर लें उसको, कि आप भाई मेरी ब्लॉकचेन इस्तेमाल कर लें और मुझे गैस फ़ी देते रहें। लेकिन ये बात आती है कि देखें गैस फ़ी क्रिएटर को नहीं जाती है, गैस फ़ी जाती है जो कि वो ब्लॉकचेन के फंक्शंस और मैथमेटिकल ऑपरेशंस। देखें ब्लॉकचेन है क्या, blockchain series of mathematical operations हैं जो कि ज़्यादा से ज़्यादा एग्जीक्यूट हो रहे हैं। जितनी जल्दी एग्जीक्यूट होंगे मैथमेटिकल फंक्शंस, देखें एक कस्टम नोड होती है, नोड क्या होती है ब्लॉकचेन में, वो नोड जब वो मिलके एक चेन बनाती है, एक ब्लॉक बनाती है, उसको ब्लॉक कहते हैं तभी, और वो ब्लॉक्स फिर एक चेन में तब्दील हो जाते हैं, इस चीज़ को कहलाते हैं ब्लॉकचेन। इस चीज़ को एग्जीक्यूट करने के ज़्यादा से ज़्यादा और जितनी जल्दी हो उतनी ज़्यादा गैस फ़ी लगती है, जो कि जो माइनर्स हैं वो पे करते हैं क्योंकि उनकी कंप्यूटिंग पावर इस्तेमाल हो रही है इस चीज़ को प्रोसेस करने के लिहाज से। तो जितनी, जितना नेटवर्क बिजी होगा और जितनी वाइडली नोन ब्लॉकचेन है, दो, दो चीज़ें मैटर करती हैं। अगर जितना बिजी नेटवर्क है और जितनी जल्दी ये प्रोस ब्लॉक एक ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट हो रही है उतनी ही महंगी होगी। जितना नेटवर्क कम बिजी है उतना जल्दी ब्लॉक ट्रांजैक्शन को प्रोसेस हो रहा है तो पैसे कम लगेंगे। तो ये चीज़ नेटवर्क पे डिपेंड करती है। फिर क्या हुआ, सोलाना अपनी ब्लॉकचेन लेके आ गया, पॉलीगॉन अपनी ब्लॉकचेन लेके आ गया, इथीरियम से क्वाइट सिमिलर, लेकिन क्या है, न्यू है, ज़्यादा रिकग्नाइज नहीं है, तो नेटवर्क इतना बिजी नहीं है, तो इसकी ही वजह से वो जो ब्लॉकचेन थी वो कम कंप्यूटिंग पावर ले रही है लोगों की, माइनर्स की स्पेसिफिकली, जिसकी वजह से कम पैसे लग रहे हैं। तभी एन एफ टी ज़्यादा से एन एफ टी ज़्यादा से ज़्यादा इथीरियम ब्लॉकचेन पे मौजूद है। और secondly Ethereum widely used currency है, तो इथीरियम हर किसी के पास है। पॉलीगॉन सोलाना के आ, मसले ये आ जाते हैं कि इस प्लेटफॉर्म से ख़रीद के, इस तौर पे ट्रेड करके, इस तौर पे एक्सचेंज करके लोगों के पास आ जाते हैं, तो ये मसले आ जाते हैं। इथीरियम हर प्लेटफॉर्म हो, इथीरियम हर प्लेटफॉर्म के पास है, कोई भी प्लेटफॉर्म ले लें, कॉइन बेस ले लें, बाइनेंस ले लें, कोई भी ले लें, Ethereum widely used crypto currency है जो कि हर जगह मौजूद है। तो ये चीज़ बहुत मैटर करती है। तभी इथीरियम ज़्यादा लोग प्रेफर करते हैं, इवन दो कि वो एक्सपेंसिव पड़ती है, लेकिन जब वाइडली अवेलेबल करेंसी है, लोगों के पास वाफिर मकदार वाफिर मकदार में मौजूद है, तो लोग आसानी पेश करते हैं दूसरों के लिए बनिस्बत अपनों के लिए। जी, दोबारा मैं एनएफटी देखें, एनएफटी दोबारा मैं एनएफटी की डेफिनेशन रिकॉर्ड कर देता हूँ। बात यह आती है कि एनएफटी एक फुल फॉर्म क्या है, non fungible token. Non fungible token ये मसला आ जाता है, देखें ये टोकन किसी और चीज़ फंजिबल नहीं। फंजिबल के क्या मायने, आप इस चीज़ को किसी और चीज़ में एक्सचेंज नहीं कर सकते। आ, क्या किस चीज़ में आप एक्सचेंज नहीं कर सकते, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। जैसे आपने ये एनएफटी मार्केट प्लेस ले लिया, कोई भी किसी तौर पे भी मार्केट प्लेस ले लिया, एनएफटी मार्केट प्लेस आप नॉन फंजिबल टोकन इस्तेमाल करते हैं। नॉन फंजिबल क्या है, जो चीज़ किसी और चीज़ में एक्सचेंज नहीं हो सकती। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, इथीरियम हो गया, बिटकॉइन हो गया, कोई भी और क्रिप्टो करेंसी हो गई, आप इस चीज़ को डिफरेंट कॉइन्स में ट्रांसलेट कर सकते हैं, डिफरेंट चीज़ में ट्रांसलेट कर सकते हैं। फ़र्ज़ कर लें इथीरियम को आप बिटकॉइन में एक्सचेंज कर सकते हैं, बिटकॉइन को किसी और कॉइन में एक्सचेंज कर सकते हैं, ये फंजिबल है। जैसे डॉलर को आप किसी और चीज़ ख़रीदने में एक्सचेंज कर सकते हैं। एनएफटी क्या होती हैं? एनएफटी उधर ही बनती हैं, उधर ही उनकी सोर्स डिस्ट्रॉय हो जाती है किसी चीज़, और वो उसी चीज़ को डिनोट करती है जिस चीज़ की वजह से वो एनएफटी बनी है। जैसे पेंटिंग एनएफटी जैसी ब्लॉकचेन पे लिस्ट हो गई वो एनएफटी के बन जाती है, जैसी ब्लॉकचेन से हट गई वो ख़त्म हो जाती है। तो नॉन फंजिबल टोकन का सिंपली ये मतलब है, ब्लॉकचेन पे जैसी वो चीज़, कोई भी चीज़ लिस्ट होती है वो एनएफटी बन जाती है, और एनएफटी एक्सचेंज नहीं हो सकता, तभी नॉन फंजिबल उसका नाम आता है। देखें, इन्वेस्टमेंट आपको ए इन्वेस्टमेंट अगर आप पैसों की बात कर रहे हैं तो ज़रूरी नहीं कि आप इन्वेस्टमेंट पैसों की ही करें एनएफटी मार्केट प्लेस में या एनएफटी इंडस्ट्री में। हाँ, टाइम की इन्वेस्टमेंट आपको बहुत ज़रूर पड़ेगी। देखें, टाइम आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा, आपको सीखना पड़ेगा कि किस तौर पे आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, क्योंकि ये चीज़ बहुत वास्ट फील्ड है और अगर आप इस चीज़ में महारत हासिल करना चाहते हैं तो इस चीज़ में बहुत सीखना पड़ता है कोई भी चीज़ आगे बढ़ने से पहले। तो बात आती है, कंटिन्यू करते हैं, आ, मैं बीच बीच में आप लोगों के सवाल लेता रहूँगा कि इस इसमें पैसे कमाएँ कैसे। देखें यार, आपने मुझे ये बता दिया कि इस चीज़ में ये इस तौर पे बचें, इस चीज़ में इस तौर पे बचें, तो कमाएँ कैसे इसमें पैसे। देखें, पैसे आप इस तौर पे कमा सकते हैं कि अगर आपके पास कोई हल्के से, फ़र्ज़ कर लें आप ट्रेडिंग कर रहे हैं, आपने कहा यार मैं हल थोड़े दिनों के लिए ज़रा सा डिफरेंट मूव करता हूँ। डिफरेंट मूव क्या किया आपने, छोटी सी नोन या अननोन प्रोजेक्ट, देखें अननोन प्रोजेक्ट जो होते हैं जो कि अर्ली स्टेजेस में होते हैं वो आपको सस्ते दामों में मिल सकते हैं। To be to be frank, सस्ते दामों में लेके आप क्या करते हैं, आप उस चीज़ को फ्लिप कर देते हैं। क्योंकि मेरे अभी अपने दोस्त ने कुछ सस्ती एन एफ टीज़ ख़रीद के उसने क्या किया, एन एफ टीज़ को एक हफ्ते रखा, फिर उसने बेच दी for minimal profit, short term profit. Long term profit देखें मसला क्या आ जाता है एनएफटी इंडस्ट्री में, जब तक आप उस प्रोजेक्ट को प्रॉपरली एनालाइज नहीं कर रहे हैं कि आपको नहीं पता कि ये आगे जाके ये चीज़ बढ़ेगी भी या नहीं बढ़ेगी, तो जब तक मैं आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिहाज से बिल्कुल रेकमेंड नहीं करूँगा। शॉर्ट टर्म देखें, हफ्ता दो हफ्ता एसेट की प्राइस बढ़नी बढ़नी है, क्योंकि जब वो एसेट अपने ग्रोइंग स्टेज में होता है तो प्राइस रिफ्लेक्ट करता है जो भी उस चीज़ में, जो भी बंदा उस स्पेसिफिक एसेट में अपनी मनी पंप कर रहा होता है, चाहे वो शॉर्ट पंप हो या पंप ओवर द मंथ हो, उसकी प्राइस बढ़ती बढ़ती है। तो आप क्या कर सकते हैं, आप अननोन प्रोजेक्ट जो आपको पता है कि हल्का सा तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, हफ्ते दो हफ्ते में लेके बैठ गए कम पैसों में। अगर आपके पास इथीरियम है तो बेहतरीन हो जाएगा। देखें इथीरियम नॉन क्रिप्टो करेंसी है, Ethereum known blockchain based web web three based application है। तो अगर आप इथीरियम बेस्ड, अगर आपके पास पैसे हैं, नहीं है तो कोई मसले की बात नहीं है, लेकिन अगर आपके पास पैसे हैं तो आप इथीरियम बेस्ड एन एफ टीज़ ख़रीद के कम दामों में जितने सस्ते ख़रीद सकते हैं उनको लेके बेच के आप शॉर्ट टर्म प्रॉफिट को एंजॉय कर सकते हैं, बनिस्बत कि आप लॉन्ग टर्म हैसल को बेयर करें कि यार मेरा इतना नुकसान हो गया, इतना नुकसान हो गया। अगर आप वो नुकसान नहीं उठा सकते तो आप शॉर्ट टर्म करके आगे बढ़ सकते हैं, एज सिंपल एज दैट। तो ये चीज़ बहुत मैटर करती है। देखें सोलाना, अगर आप सोलाना के प्रोजेक्ट पे बात करते हैं तो अगर मैं सर्च करूं Solana market place, Solana art, कोई भी सोलाना पे देखें, मैं कोई स्पेसिफिकली किसी प्रोजेक्ट को रेकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि कोई भी प्रोजेक्ट कुछ नहीं पता कि किस तौर पे क्या है। देखें सोलाना पे अगर यहाँ पर कोई भी प्रोजेक्ट आपको नज़र आ रहा है वो ऑलरेडी वो बढ़ चुका है, क्योंकि सोलाना के फीचर्ड पेज पे जो भी प्रोजेक्ट है उसमें मार्जिन कम आ जाता है। तो मैं रेकमेंड करूंगा आप ट्विटर की स्पेस पे जाके सोलाना प्रोजेक्ट को सर्च करके जो आपको पता है कि वैल्यू प्रोवाइड करेगा फ्यूचर में, उस तौर पे आप इन्वेस्ट कर सकते हैं और फिर आ,